नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Yoga Guru Suneel Singh और मैं योगा लवर ट्रस्ट का फाउंडर हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा जिन लोगों को नींद नहीं आती है या अनिद्रा, उसके क्या कारण होते हैं, कैसे हम एक्यूप्रेशर और योग के माध्यम से इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले 24 घंटे में 16 घंटे जो होता है हमारा शरीर कार्य करता है और 8 घंटे के लिए बायोलॉजिकल क्लॉक के कारण हमारा शरीर विश्राम करता है। और इस विश्राम का सबसे मूल कारण क्या होता है, हमारे शरीर में पीनियल ग्लैंड एक हार्मोन का सिक्रेशन करता है जिसको मेलाटोनिन कहते हैं। यदि रोज़ आप शाम को 7 बजे सोते हैं बायोलॉजिकल क्लॉक के द्वारा, तो हर रोज़ 7 बजे आपकी बॉडी में मेलाटोनिन का सिक्रेशन होगा और आप नींद में आ जाएंगे। कोई व्यक्ति रात को 10 बजे सोता है तो उसकी बॉडी में उस समय पे मेलाटोनिन का सिक्रेशन होगा। लेकिन कई बार क्या होता है, इस सर्कल यानी इस चक्र को जब आप ब्रेक कर देते हैं तो धीरे-धीरे आपको अनिद्रा या नींद ना आने की बीमारी हो जाती है। नींद ना आना, इसके बहुत सारे फिजिकल और मेंटल कारण होते हैं। कुछ मैं आपको बताता हूँ। आपके जीवन में बहुत सारे स्ट्रेस है, एंग्जाइटी है, डिप्रेशन है, उसके कारण भी आपको नींद नहीं आती है। हार्मोनल चेंजेस के कारण भी आपको नींद नहीं आती है। फिजिकल में आप क्या है, किसी भी फिजिकल फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज को आप नहीं करते हैं, वो भी कारण होता है। आज मैं आपको बताऊंगा एक्यूप्रेशर पॉइंट कौन सा ऐसा बिंदु है जिसको आप प्रेस करें रोज रात को बेड पे जाने से पहले, तो आप देखेंगे धीरे-धीरे आपको नींद आना शुरू हो जाएगी। ये जो भी अभ्यास मैं आज आपको बता रहा हूँ वो आप जब रात में अपने बेड पे जाते हैं और आप लाइट बंद करके इनकी प्रैक्टिस करेंगे। तो सबसे पहला क्या अभ्यास है, हमारे शरीर में एक बिंदु होता है सबसे लिटिल फिंगर में, वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ बाएं हाथ में यानी लेफ्ट हैंड में। ये बिंदु देख लीजिए जहां पर मैंने एक पॉइंट बनाया हुआ है। इस बिंदु को, लिटिल फिंगर के इस बिंदु को आपको करीब करीब 1 मिनट प्रेस करना है रोज सोने से पहले। देख लीजिए एक बार ये बिंदु लिटिल फिंगर में, क्योंकि बाएं तरफ हमारा हार्ट होता है। तो पहला तो ये हो गया। दूसरा मैं आपको बताने जा रहा हूं, दूसरा अभ्यास, उसमें आपको क्या करना होगा, मैं आपको एक ब्रीदिंग टेक्निक बता रहा हूं जो आपकी बहुत मदद करेगी। इसमें आपको करना क्या होगा, मिडिल फिंगर के पोर आपस में मिला लेंगे, ये देख लीजिए, मिडिल फिंगर के पोर मिला लेंगे। उसके बाद अपनी स्पाइन को बिल्कुल सीधा रखेंगे। रात को ये आपको बेड पे ही करना है। स्पाइन को बिल्कुल सीधा रखेंगे और उसके बाद 5 काउंट तक ब्रीद इन करते हुए अपने पेट को फुलाएंगे और 10 काउंट तक मुंह से श्वास को निकालेंगे और पेट को पिचकाएंगे। मैं आपको 2 से 3 बार करके बताता हूं जिससे आप समझ सकें।
स्पाइन को हमने सीधा रखा, नाक से सांस भरा, पेट को फुलाया और 10 काउंट तक मुंह से श्वास निकाल दिया। इस अभ्यास को कम से कम आपको तीन मिनट करना है। उसके बाद आखिरी अभ्यास जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो देख लीजिए, उसमें आपको क्या करना होगा। हमारे दोनों हाथ ध्यान मुद्रा में होंगे, ये देख लीजिए, दाएं हाथ बाएं हाथ के ऊपर और अंगूठे के पोर परस्पर आपस में मिले होंगे दोनों हाथों के, और उनको अपनी नाभि के नीचे हम रखेंगे और स्पाइन को बिल्कुल सीधा इरेक्ट रखेंगे, आंखें बंद कर लेंगे और अपनी जिह्वा को अपने तालू पे लगा लेंगे, यानी पैलेट पे लगा लेंगे अपनी जीभ को, और सांस भरेंगे और सांस छोड़ते हुए ओम का उच्चारण करने का प्रयास करेंगे। देख लीजिए इसको कैसे करना है। ओम। धीरे धीरे आंखें खोलेंगे और इस ध्यान को पाँच मिनट करना है। उसके बाद आप बिस्तर पर लेट जाएंगे। लेकिन मैं आपको कुछ सावधानियां ज़रूर बता देता हूँ। जब आप इसका अभ्यास करेंगे तो आपको मैंने बताया जैसे ध्यान मुद्रा होगी, अंगूठों के जो पोर होंगे परस्पर आपस में मिले होंगे, नाभि से नीचे अपने दोनों हाथों को रखेंगे, अपनी जीभ को अपने पैलेट पे लगा देंगे और सांस भरते भरेंगे और सांस छोड़ते हुए ओम का उच्चारण करने का प्रयास करेंगे।
इन अभ्यासों को, एक्यूप्रेशर का जो मैंने आपको बिंदु बताया है, यदि आप इसको निरंतर रोज करते हैं, सपोज़ आपकी बायोलॉजिकल क्लॉक रोज़ रात को आप 10 बजे सोते हैं, तो आप 5 से 7 मिनट पहले अपने बिस्तर पे बैठ जाइए और इन तीनों चीज़ों को अप्लाई कीजिए, तो आप देखेंगे धीरे धीरे आपको नींद ना आने की जो समस्या है वो जड़ से दूर हो जाएगी। अगले प्रोग्राम में किसी और विषय के बारे में बताएंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्ते।